दोस्तों, जब भी घर में टाइल लगाने की बारी आती है तो हम ये सोचने लगते हैं कि कैसी टाइल कौन सी जगह पे लगाया जाए ताकि हमारा जो रूम है या फिर हमारा bathroom है या फिर किचन है काफ़ी सुंदर दिखे, वहाँ का टाइल जो है काफ़ी सालों तक चले, उस पर किसी तरह के दाग धब्बे या स्क्रैचेज वगैरह या क्रैक नहीं आए। तो दोस्तों, मार्केट में जो दो टाइप की ज़्यादातर टाइल मिलती है, एक होती है Ceramic tiles, एक होती है Vitrified tile. तो अब हमें क्या है कि ज़्यादा जानकारी नहीं होती है कि Ceramic tiles कौन सी है, Vitrified tile कौन सी है, इसमें से सबसे ज़्यादा मजबूत कौन सा है, इसका रेट कितना पड़ेगा, साथ में ये जो टाइल की क्वालिटी है इसमें क्या-क्या क्वालिटी है और कौन सी टाइल हमें घर के अंदर लगानी है, कौन सी टाइल हमें घर के बाहर लगानी है। तो ये सारी चीज़ें मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप कंप्लीट जो आपके दिमाग में चलता है सवाल, ये जितने भी सवाल है वो आज आप बिल्कुल इसका सोल्यूशन मिल जाएगा। फिर आप आसानी से अपने घर में जहाँ किसी भी एरिया में जो भी टाइल लगाना चाहते हैं वहाँ आसानी से आप उस टाइल को चूज कर सकते हैं। आपको यहाँ मैं मार्केट रेट भी बताऊंगा कि आपको जो ये टाइल है मार्केट में कितने रुपए रेट में मिल जाएगी, और साथ में आपको कुछ टाइल का क्वालिटी के साथ आपको बताऊंगा भी कि कौन सी टाइल आपको कहाँ लगानी लगानी है। तो दोस्तों वीडियो एंड तक देखिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि ये जो टाइल है ये टाइल सबके घरों में लगाया जाता है, चाहे आप घर बना रहे हो, चाहे आप एक कमर्शियल जगह बना रहे हो, मॉल वगैरह, दुकान वगैरह, ऑफिस वगैरह, तो ये आपकी वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो दोस्तों वीडियो डिटेल में शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ ही चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही नए नए वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को डिटेल में शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ बात करते हैं कंपोजिशन की, यानी कि जो टाइल की बनावट होती है उसकी। तो सबसे पहले जो होता है Ceramic tile. Ceramic tile देखिए, Ceramic tiles जो बनता है ये क्ले और वाटर, जो क्ले होता है उससे बनता है और पानी मिला के ये बन जाता है। वहीं जो Vitrified tile होती है उसमें सिलिका होता है, क्ले होता है, फेल्डस्पार होता है, यानी कि जो ग्रेनाइट आप जानते हैं कि बहुत काफ़ी मजबूत पत्थर होती है, तो उसका मिनरल यूज करके या Vitrified tile को बनाया जाता है और ये विट्रिफिकेशन प्रोसेस से बनाया जाता है। तो इसलिए जो Vitrified tile होती है वो काफ़ी मजबूत होती है। और दूसरा, अब दोस्तों इसका लुक के बारे में बात कर लें तो जो Ceramic tiles होती है दोस्तों ये क्ले और पानी से बनाया जाता है, तो इसमें क्या होता है कि जो उसका लुक होता है थोड़ा सा अर्थी लुक होता है, वो ज़्यादा फिनिशिंग आपको नहीं मिलता है। वहीं जो Vitrified tile होती है ये थोड़ा सा आर्टिफिशियल लुक देता है, क्योंकि ये बहुत सारे मिनरल्स है और ये सारे ये जो कंस्टिट्यूएंट मिला के बनाए जा रहे हैं, तो ये जो है इसका लुक है काफ़ी अट्रैक्टिव आता है, ग्लॉसी लुक आता है और शाइनिंग भी काफ़ी अच्छी इस पर आपको मिलती है। अब बात कर ले टेक्सचर की, तो जो Ceramic tiles होती है वो मैं आपको बताया कि क्ले से बनता है, यानी कि मिट्टी से बनती है, तो उसका जो लुक होता है वो थोड़ा सा टेक्सचर जो होता है वो रफ होता है और उस पर ग्लॉसी फिनिश लाने के लिए आपको उस पर ग्लेजिंग अप्लाई करना पड़ता है, अलग से उस पर पॉलिश वगैरह चढ़ाया जाता है। वहीं जो Vitrified tile होती है ये बहुत स्मूथ और पहले से ही ग्लोसी होती है, तो इस पर आपको किसी तरह का ग्लेजिंग नहीं देना होता है और ये जो है सिर्फ जो मेंशन पॉलिश जब किया जाता है, टाइल को कंप्लीट किया जाता है, उसी टाइम इसका फिनिशिंग काफ़ी शानदार निकल के आ जाता है और काफ़ी स्मूथ मिलता है। Ceramic टाइल में अलग से ग्लेजिंग वहीं अप्लाई किया जाता है तो Vitrified tile में आपको अलग से ग्लेजिंग देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस वजह से जो Vitrified tile होती है, अगर इस पर कोई दाग धब्बे लग जाता है तो इसको साफ़ सफाई करने में भी बहुत आसानी रहती है। अगला पॉइंट आ जाता है स्ट्रेंथ की तरफ। तो जो Ceramic टाइल होती है वो क्या होती है कि उसका जो स्ट्रेंथ होता है वो बहुत ही लो होता है, यानी कि 20 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर उसका लो फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ होता है। और Ceramic टाइल का ब्रेकिंग स्ट्रेंथ भी काफ़ी लो होता है, 200 न्यूटन। वहीं Vitrified tile जो होता है उसका जो फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ होता है वो हाई होता है, लगभग 35 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। और इसका जो ब्रेकिंग स्ट्रेंथ होता है वो भी काफ़ी हाई होता है, करीबन साढ़े तीन सौ से चार सौ न्यूटन के बराबर। ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो जो Ceramic टाइल है वो कम ड्यूरेबल है और Vitrified tile है वो काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल है, वो ज़्यादा दिनों तक चलती है, उस पर किसी तरह का कोई स्क्रैच या फिर जो स्ट्रेंथ है वो भी काफ़ी मजबूत होता है। अगला पॉइंट आ जाता है वाटर एब्जॉर्प्शन की तरफ। तो जो Ceramic टाइल होता है उसमें पोरस काफ़ी ज़्यादा होता है, पोर्स होता है, जिससे क्या होता है कि वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी जो होता है उसका ज़्यादा होता है। अगर आप बाहर के एरिया में कहीं पे लगा देते हैं आउटडोर में, अगर वहाँ पे पानी अब होती है ज़्यादा तो वहाँ की जो Ceramic टाइल है वो टूट जाती है, वहाँ पे क्रैक आ जाता है। वहीं Vitrified tile है आप बाहर के एरिया में कहीं पे भी लगा सकते हैं, क्योंकि उसका वो नॉन पोरस होता है और उसमें जो वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी होती है वो बहुत ही कम होता है। तो इसलिए कभी भी आउटडोर एरिया में Vitrified tile का यूज करें। नेक्स्ट पॉइंट जो होता है वो फ्रॉस्ट रेसिस्टेंट आ जाता है। तो जो Ceramic टाइल होता है उसमें क्या होता है कि पोर्स ज़्यादा होता है तो फ्रॉस्ट रेसिस्टेंस कम होता है, और वहीं जो Vitrified tile होता है उसमें पोरस कम होता है और वो जो वाटर उसमें ऑब्जॉर्प्शन कैपेसिटी होता है लो होता है, तो वो क्या होता है कि वो बहुत ही अच्छा चीज़ है, वहाँ पे फ्रॉस्ट रेसिस्टेंस भी उसमें काफ़ी अच्छा होता है। अगला पॉइंट आ जाता है हमारा कि स्क्रैच रेसिस्टेंस। देखिए Ceramic टाइल जो है ये इसमें काफ़ी ज़्यादा स्क्रैच आता है और अगर इसमें एक बार स्क्रैच आ गया तो वो पूरी टाइल जो है वो धीरे धीरे उसका कलर ख़राब हो जाता है, उसमें और क्रैक बढ़ने लगता है। वहीं जो Vitrified tile होता है ये जल्दी क्रैक नहीं करता है और अगर कहीं पे उसमें अगर मान लीजिए स्क्रैच आ भी गया तो वो जो टाइल है वो टाइल बहुत दिनों तक चलता है, उसका कलर ख़राब नहीं होता है। दूसरा बात अब आ जाता है स्टेन रेसिस्टेंस। होता क्या है कि जब Ceramic टाइल पे कोई मान लीजिए किचन वगैरह में आप यूज कर रहे हैं, वहाँ पे तेल वगैरह गिर गया तो वो क्या होता है कि वो दाग धब्बे वहाँ जल्दी छूटते नहीं है, सफाई करना आसान नहीं होता। अगर आप सफाई करते हैं तो उस पर क्या होता है कि जो पॉलिश होता है बाद में जो ग्लेजिंग अप्लाई किया जाता है ऊपर से, वो धीरे धीरे वो भी डल होने लगता है। और वहीं Vitrified tile जो है स्टेनिंग रेसिस्टेंस इसका अच्छा है, अगर उस पर कुछ तेल वगैरह भी गिर जाता है तो आसानी से आप उसको तुरंत क्लीन करके और उस दाग धब्बे को छुड़ा सकते हैं, उसका कलर भी ख़राब नहीं होता है। अगला जो पॉइंट आता है स्लिप रेसिस्टेंस की तरफ। तो देखिए यहाँ पे एक एडवांटेज Ceramic टाइल को मिलता है कि Ceramic टाइल जो है वो ज़्यादा स्लिपरी नहीं होता है, थोड़ा सा अर्दी लुक होता है, रफ होता है तो ज़्यादा स्लिपरी नहीं होता है। और वहीं Vitrified tile होता है ग्लॉसी लुक होता है, स्मूथ होता है, तो ये ज़्यादा स्लिपरी होता है। अगर आप किचन वगैरह या मतलब गीली जगह पे लगाते हैं जैसे bathroom वगैरह में Vitrified tile तो वहाँ से आपको फिसलने का चांस ज़्यादा रहेगा। तो ऐसे जगह पे आपको Vitrified tile नहीं लगानी है। दोस्तों अगला पॉइंट जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों इस पॉइंट में मैं आपको बताऊंगा अगर आपको छत पे टाइल लगानी है या घर के बाहर आउटडोर में टाइल लगानी है तो वो डायरेक्ट क्या होता है कि सनलाइट में यानी कि सूरज के रोशनी में आता है। तो होता क्या है कि वहाँ पे जो टाइल का कलर है, टाइल का कलर वहाँ पे फेड होने लगता है, यानी कि डल होने लगता है, उसका कलर कम होने लगता है। उसके बाद वहाँ पे कभी कभार होता है कि क्रैक भी आने लगती है। तो फिर ऐसे जगह पे कौन सी टाइल लगाया जाए? तो देखिए दोस्तों Vitrified tile होती है वो क्या होता है कि स्मूथ होता है, ग्लॉसी फिनिश होता है और उस पर जो है वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी कम होता है। तो वो क्या करता है कि सनलाइट को रिफ्लेक्ट कर देता है, वो उसके कलर को सनलाइट जो है वो Vitrified tile के कलर को वहाँ पे डल नहीं करता है, वो फेड नहीं होता है कलर। वहीं Ceramic tiles अगर आप बाहर लगा लेते हैं या छत पे लगा लेते हैं तो धीरे धीरे कलर उसका कम होने लगता है, वो टाइल आपको कुछ दिनों बाद ही गंदी दिखने लगेगी। तो इसलिए कभी भी आप आउटडोर में छत पे या बाहर लगाना है तो आप Vitrified tile की तरफ जाएँ। अगला जो दोस्तों आता है इसमें फैक्टर साइज का, तो देखिए Vitrified tile जो होती है ये आपको ज़्यादातर मार्केट में देखा जाता है कि दो फीट बाई दो फीट से क्या साइज का या उससे बड़ा में ही ज़्यादातर मिलता है बहुत जगह पे। लेकिन वहीं जो Ceramic tiles है वो आपको छोटे साइज में भी बड़े साइज में भी मिल जाता है। तो ये फैक्टर एक Ceramic tiles की तरफ जाता है। उसके बाद दोस्तों होता है कि मेंटेनेंस का, तो मेंटेनेंस में देखिए Ceramic tiles जो है उसका मेंटेनेंस थोड़ा सा ज़्यादा होता है, क्योंकि उसका जो कलर जो है पॉलिश जो है वो उड़ने का वहाँ पे चांस रहता है, वहाँ पे दाग धब्बे लगते हैं तो वो आसानी से सफाई नहीं होता है। लेकिन वहीं जो Vitrified tile होता है वो बहुत जल्दी आप मेंटेनेंस उसको सफाई कर सकते हैं, क्लीन कर सकते हैं, उसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। अब दोस्तों लास्ट में बात आ जाती है कॉस्ट के बारे में। तो जो Ceramic tiles है इसका जो कॉस्ट है ये आपको थोड़ा सा सस्ता मिलता है। Vitrified tile का जो रेट है वो थोड़ा सा कॉस्टली है यहाँ पे आपके लिए। तो आपका जो यहाँ पे एक पॉइंट बनता है कि Ceramic tiles यहाँ पे सस्ता मिल रहा है। लेकिन दोस्तों अब देखिए सिर्फ रेट एक फैक्टर डिपेंड नहीं करता है, थोड़ा बहुत रेट तो थोड़ा ऊपर नीचे होता रहता है। जैसे Ceramic tiles की मैं बात कर लूँ तो आपको मार्केट में पच्चीस रुपये से लेके और पचास रुपये स्क्वायर फीट तक का मिल जाता है। वहीं जो Vitrified tile होती है वो पैंतीस रुपये से स्टार्ट होता है और साठ से सत्तर रुपये तक जाता है। थोड़ा सा इसमें और प्लस माइनस हो सकता है। तो जो रेट है, जो रेट ज़्यादा डिपेंड नहीं करता है आपका घर के लुक के हिसाब से, फिर आपका जो है किस हिसाब से आप कहाँ पे कौन सी टाइल यूज करना चाहते हैं। फिर देखिए Vitrified tile के एडवांटेज काफ़ी ज़्यादा हैं। सिर्फ Ceramic tiles का रेट कम है लेकिन एडवांटेज उसका कम है। वो कुछ दिनों बाद ख़राब हो जाएगा, आपको वहाँ पे जो है Ceramic tiles में मेंटेनेंस ज़्यादा है, वो वहाँ पे क्रैक हो सकता है। लेकिन Vitrified tile का क्या है कि एडवांटेज ज़्यादा है, थोड़ा सा रेट यहाँ पे ज़्यादा हो सकता है, लेकिन मैं प्रीफर करूँगा कि आप घर में Vitrified tile लगाएं। देखिए दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे जान लीजिए कि अगर हाई ट्रैफिक एरिया है, जैसे बेडरूम हो गई, आपका हॉल हो गया, या फिर आप दुकान बना रहे हैं, या फिर कमर्शियल कोई स्पेस है, तो वहाँ पे आप Vitrified tile यूज करें। लो ट्रैफिक एरिया है, जैसे मान लीजिए कि एक छोटा सा बेडरूम हो गया, कोई स्पेस हो गया, ओपन स्पेस, तो वहाँ पे क्या है कि वहाँ कम आना जाना है लोगों का, वहाँ कम रफ होना है, तो वहाँ आप Ceramic tiles यूज कर सकते हैं। आउटडोर के लिए कभी भी आप Vitrified tile यूज करें और कमर्शियल जगह के लिए आप Vitrified Vitrified tile use करें। किचन और bathroom में जहाँ पे वाटर पानी ज़्यादा गिरता है, वो गीला रहता है, वहाँ पे आप Vitrified tile यूज नहीं करें, वहाँ आपको Ceramic tiles यूज करनी है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ ही ऐसे ही नए नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।